भैया चलो, कैमरा चालू है, उल्टा सीधा कुछ नहीं बोलना है, भैया बुला रहे हैं, चलो।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, अभी सुबह के नौ बज रहे हैं।
गुड मॉर्निंग एवरीवन। और गोविंद जो है ना आज का सुबह का ही भोर का ही आ चुका है घर पे। तो अभी जाएगा प्रेम गोविंद को बुला के लेके आएगा। भाई ब्लॉग में नहीं आ रहा है, उसको बोल रहे थे चलो ऊपर ब्लॉग बनाना है, तुम बताओ सबको कि क्या क्या मामला हुआ था सबके साथ, तो चलो खुल के बता दो अपना। तो बोल रहा है कि नहीं हम नहीं बनाएंगे। वो इसलिए गुस्सा आया है कि हम ब्लॉग काहे बनाए हैं। जो पहला हम ब्लॉग बनाए थे ना कि गोविंद घर छोड़ के भाग गया था, तो हम इस वजह से बनाए थे कि भाई अगर वो देखेगा ब्लॉग तो आ भी जाएगा, और आप लोग कमेंट करिएगा हमारे ब्लॉग के ऊपर कि गोविंद भाई आ जाओ घर, क्यों छोड़ के भागे हो। तो हो सकता है वो मेरा ब्लॉग देखे कमेंट पढ़े तो आ जाएगा घर, लेकिन वो उसको गलत समझ लिया है कि भाई जिसको नहीं मालूम था उसको भी आप लोगों ने बता दिया है, तो इस वजह से वो ब्लॉग में नहीं आना चाहता है। और बाकी देखो ऊपर ही हम लोग आए हैं अभी ब्लॉग बनाने के लिए, यहाँ सब कोई खड़ा है, मम्मी भी इधर खड़ी है। मम्मी हम पहले मम्मी का आशीर्वाद ले लेते हैं।
हम्म, खुश रहो दोनों, खुश रहो बेटा और बहू, आप लोग भी खूब खुश रहना। आ हमारा गोविंद बेटा आ गया है चार बजे भोर में। गुस्से से हम दरवाज़ा नहीं खोले थे, लेकिन प्रेम जाकर खोला और वो अंदर आया, अभी सोया है।
हम लोग तो सोए ही थे, तो प्रेम जाके मतलब ज़बरदस्ती खोल के लेके आया है। मम्मी दरवाज़ा ही नहीं खोल रही थी, बोल रही थी कि जाओ घर से निकल जाओ जहाँ जाना है तहाँ।
हमको तो मालूम ही नहीं गोविंद बा कहाँ है।
हम लोग तो भाई पीछे वाले सबसे पीछे हम लोग का कमरा है ना, तो आवाज़ वहाँ नहीं जाता है। जब सुबह उठे हैं तब जाके मालूम पड़ा है। तो चलो अभी भेजते हैं गोविंद को बुलाने के लिए, हम तो बुलाए नहीं आ रहा है, जाओ तुम बुला के लेके आओ।
वो शर्म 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 कर रहा नहीं आ रहा।
अभी जा रहे हैं गोविंद भैया को बुलाने, चलिए देखते हैं कहाँ पे है। इस रूम में यही सोया है। गोविंद भैया चलो, कैमरा चालू है, उल्टा सीधा कुछ नहीं बोलना है, भैया बुला रहे हैं, चलो चलो, भैया बुला रहे हैं, उल्टा सीधा कुछ भी नहीं बोलना है, चलो कैमरा चालू है, इसीलिए हम लोग कैमरा चालू कर कर लाए हैं। चलो छत पे, छत पे चलो, भैया बुला रहे हैं, हाँ, तुम बात नहीं मान रहे हो।
तो भाई फाइनली गोविंद आ चुका है और अब गोविंद के मुंह से ही हम लोग जानेंगे कि सच्चाई क्या है इसकी, ठीक है, कि शादी किया है कि नहीं किया है और भागने का रीज़न क्या था घर छोड़ के। तो सब कुछ अभी यही आप लोग को बताएगा, क्योंकि हम बताएंगे तो कुछ सही बताएंगे कुछ गलत बताएंगे, लेकिन ये जो बताएगा वो सही होगा। क्या रीज़न था कि तुम घर छोड़ के भागे थे बताओ?
देखिए हम बता रहे हैं आप सभी से, अभी मैं शादी वादी कुछ नहीं किया हूँ।
हम्म।
और जो लोग अफवाह फैला रहे थे, बहुत लोग ज़्यादा अफवाह फैलाए थे कि गोविंद भाई तुम शादी क्यों कर लिए हो, तुम्हारे फैमिली में ये वो टेंशन है वो है। बहुत लोग कुछ भी बोल रहे थे, बहुत मतलब ब्लैकमेल कर रहे थे। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था। इधर से कॉल आ रहा था, मेरे घर पे चौंक जा रहे थे कि गोविंद भाई किधर है। इसके कारण मैं किसी से बताया नहीं और घर छोड़ के मैं गया था भी कहाँ मैं बता दूँ, कहीं स्टूडियो पे गया था। और मेरे को संगीत लाइन, आप सब तो जानते ही हैं, संगीत लाइन से मैं बहुत प्यार करता हूँ और उसको बहुत ज़्यादा मैं, मेरा रिकॉर्डिंग बा तीन चार रिकॉर्डिंग भी था मेरा तीन चार गाना का, मैं निकल गया था और घर पे भी नहीं बताया था कि मेरा रिकॉर्डिंग है गाना का, और मैं स्टूडियो पे निकल गया था। बड़े स्टारों के साथ मतलब सॉन्ग गाने के लिए ऑफर आ गया, इसके कारण मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गया था और उसी में बहुत ज़्यादा ये सब मैटर लेके कॉल कर रहे थे, मैं डिस्टर्ब हो जा रहा था और कुछ नहीं कर पा रहा था, इसीलिए मैं घर छोड़ के निकल गया।
गया ये कहाँ था मैं आपको बताता हूँ। ये गया था स्टूडियो पे और हुआ क्या था, जब मैं इससे पूछा ना तो ये बोल रहा था का कि तीन चार दिन पहले से ही हमारे पास जैसे कि एक एग्रीमेंट होता है ना, वो एग्रीमेंट आया था गाना गाने के लिए, इसका कुछ स्टार थे, सुपर स्टार थे उन लोगों के साथ। तो बोल रहा था मैं उसी में ऑलरेडी परेशान था कि कैसे अपना तैयारी करूं, तब तक ये मैटर हो गया था और इस मैटर में बहुत सारे लोग इसको फ़ोन करके डिस्टर्ब कर रहे थे और सोच रहा था कि अभी घर रहूँगा तो और ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाऊँगा, तो इसको कम से कम हम लोग को बताना चाहिए कि भाई हम लोग यहाँ जा रहे हैं। तो ये किसी से नहीं बताया, हम लोग से भी नहीं बताया और निकल के स्टूडियो पे चला गया। यहाँ से स्टूडियो लगभग छः सात आठ किलोमीटर दूर है, वहीं पे जाके मोबाइल भी अपना स्विच ऑफ कर लिया था और वहीं पे जाके तीन दिन हो गया था इसको घर से निकले और वहीं पे जाके बोल रहा है कि लगभग तीन से चार गाना की पाँच गाना ऐसे कितना गाना रिकॉर्ड किए हो?
तीन चार चार गाना रिकॉर्डिंग किया है।
चार गाना यहाँ पे जाके वहाँ पे स्टूडियो पे ये रिकॉर्ड किया है उन लोगों के साथ। बोल रहा था कि अगर मैं घर पे रहता तो मेरा ऑलरेडी माइंड डिस्टर्ब होता, जो कि मैं आगे जो है अपना गाना का सॉन्ग का जो है तैयारी नहीं कर पाता और रिकॉर्डिंग नहीं कर पाता, इस वजह से ये घर छोड़ के भाई साहब निकल गया था। और रह गई शादी की बात, तो बोल रहा है कि शादी वगैरह कुछ नहीं हुआ है, ये सब झूठा बात है, झूठा अफवाह है। और, और क्या है, तुमको यकीन है कि अगर ऐसा कुछ होगा तो घर वाले शादी नहीं करेंगे तुम्हारे?
नहीं, मुझे यकीन है कि जब मैं ऐसा करता तो मेरे घर वाले मेरे को बिल्कुल सपोर्ट करते और मेरा ऐसा करा देते, लेकिन मैं वैसा करना नहीं चाहता हूँ क्योंकि मैं संगीत लाइन से बहुत ज़्यादा ही मतलब तैयारी करता हूँ ताकि मैं भी कुछ करूँ। और मैं बता दूँ, इसलिए घर पे गाइस फ़ोन करके नहीं बताया ताकि मैं इस चीज़ों से मैं बचना चाहता था कि मेरा भी कोई ये ना करे वो ना करे। उसी में भैया ब्लॉग डाल दिए कि गोविंद घर से भाग गया, ये कर लिया, इसलिए मैं घर पे भी नहीं बताया और कुछ नहीं बोल पाया।
तो भाई यही रीज़न है। ब्लॉग बनाया था तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि लड़की लेके भाग गया, ये कर लिया, वो कर लिया, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लग रहा था और ये भी आपके सामने खुल के बोल दिया है। और बात ये है भाई पूरी सच्चाई कि अगर ऐसा कुछ करता भी ना तो हमारी फैमिली वैसी नहीं है, खुद हम लोग मिल के शादी करवा देते, चाहे जैसे भी हो। अगर लड़की के घर वाले भी राज़ी नहीं होते तो जैसे भी हो हम लोग शादी करवा देते, क्योंकि हमारी फैमिली हमेशा से एक सपोर्ट करती है, चाहे हमको चाहे इसको, ठीक है, और चाहे प्रेम को। अगर ऐसा कोई भी बात हो तो कोई दिक्कत नहीं, अगर लड़की वाले राज़ी ना भी रहते ना तब भी ये शादी कर लेता और हम लोग करवाते। तो भगने की वैसे इसको कोई ज़रूरत नहीं है। और ये भी आप सबसे बोल दिया है कि ऐसा कुछ है नहीं। तो भाई यही सब मामला है। और अभी मम्मी से जानते हैं।
इसलिए हम इस पे गुस्सा थे कि घर से पहले तो बता कर नहीं गया था कि कोई से, हमसे तो बता के जाना चाहिए। हाँ, इसीलिए सुबह में हम दरवाज़ा नहीं खोले, चार बजे भोर में आया तो। आ बहुत इसको डांट, मतलब सोया था तो बहुत डांटे थे, समझाए थे, आ बहुत बोले थे कि यही सब बात है। अब आ गया है, कोई बात नहीं है। आ, बहुत अब अब देखेंगे आजू बाजू चाहे कोई भी देखेंगे तो ये सोचेंगे कि हाँ गोविंद आ गया है, लेकिन जहाँ था ये ठीक था। बस हम लोग यही गौतम बाबू ब्लॉक बन के बना के डाल दिए, इसीलिए ये नहीं आ रहा था कि क्यों ब्लॉक।
इनका मालूम नहीं था ना, इसलिए हम लोग ब्लॉग बनाए कि ताकि इनके पास
हाँ
गाइस मैं बता दूं, पहले तो और कम कॉल आ रहा था, लेकिन जब भैया ये सब बना के वीडियो डाल दिए तो मेरे पास इतना ज़्यादा मैं परेशान हो गया था, मेरे को कुछ नहीं समझ में आ रहा था कि मैं क्या करूं।
जाए।
यही सब बात है। और मैं सोच रहा था कि भाई ब्लॉग बना के डालूंगा तो हो सकता है पब्लिक जब जाएगी कमेंट करेगी इसके ऊपर, चाहे मेरे ही कमेंट के अंदर वीडियो के अंदर, तो ये पढ़ेगा देखेगा तो फिर घर चला आएगा। लेकिन ये भाई उसी से बोल रहा है कि आप ब्लॉग बना के क्यों डाले हैं। तो ये भी जानता है कि भाई हमारा लाइफ स्टाइल है, जो कुछ होता है हम आप सबके सामने प्रेजेंट करते हैं, तो इसीलिए हम डाले थे कि चलो यार आप सबकी मालूम पड़ जाएगा और ये भी घर चला आएगा। लेकिन ये इस बात से नाराज़ हो गया कि भाई ब्लॉग क्यों बना के डाले हैं। तो भाई ये बताइए कि हम नहीं डालें वो सही है कि आप सबके साथ हर चीज़ शेयर करें वो सही है। लेकिन चलो फाइनली गोविंद आ चुका है घर पे और ज़्यादा कुछ अभी बात नहीं है, बस सब कुछ अभी नॉर्मल तरीके से सब कुछ नॉर्मल हो गया है। और रह गई शादी वादी का मैटर, तो भाई ये सब अफवाह है, झूठा है। और बहुत जल्दी हम आपको ये भी बताएंगे कि गोविंद को कोई कुछ बोला है, ठीक है, और कौन बोला है ये सबके सामने हम आपको सामने प्रेजेंट करेंगे और बताएंगे प्रूफ के साथ कि रीज़न क्या था इसका भगने का। कुछ लोग हैं जो इसको कुछ उल्टा सीधा बोले थे, उसी वजह से घर और भी छोड़ा था ये ज़्यादातर करके, क्योंकि और ज़्यादा परेशान हो गया था।
बात ये है ना कि बात ये है कि हम शकल है वो, ऐसा है वो लड़का जो शादी किया है। अब यही लेकर लोग धमाल मचा दिए, बवाल कर दिए। आ हम्म
चलो कोई बात नहीं।
और गांव के लोग तो आप लोग जानते ही हैं, थोड़ा सा भी बात होता है तो बहुत बड़ा बना देते हैं, इसीलिए।
हम्म बड़ा बना देते हैं।
हम्म
हाँ सेम इसके जैसा है वो लड़का।
हम्म अरे हम तो देखे हैं।
हाँ।
ये जो है ना बहुत बड़ा एक मान के चलिए, अब अपने मुंह से क्या बड़ाई करें, मतलब एरिया का हर कोई इसको जानता है कि ये सिंगर है, गायक है, बहुत दूर दूर तक के लोग जानते हैं। और जब ये सोशल मीडिया पे जब ये ऐसा हुआ था ना और बहुत लोग जाने थे ना, तो कहीं ना कहीं इसके वजह से और ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया था। आगे हम बताएंगे आगे ब्लॉग में कि क्या थी मतलब पूरी इसकी सच्चाई, हर चीज़ की रीज़न क्या था और कौन इसको क्या बोला था, वो आपको नेक्स्ट ब्लॉग में जानने को मिलेगा, वो खुद ये बताएगा। तो चलो गाइस अभी तो सब कुछ नॉर्मल है और आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करेंगे। ब्लॉग लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए बाय।